अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम क्लास थर्ड की ईवीएस बुक का टॉपिक पढ़ेंगे और जो टॉपिक का नाम है वो है the plant fairy. So my dear students, आज हम देखेंगे कि प्लांट के कौन कौन से पार्ट होते हैं और उनका क्या नाम है। आज का जो टॉपिक है वो है parts of the plant. So बच्चों, ये देखो यहाँ पे मैंने एक प्लांट बनाया हुआ है, ये एक ट्री है। तो इससे हम समझेंगे कि किस किस पार्ट को क्या क्या नाम बोलते हैं। ये जो सबसे नीचे ज़मीन के अंदर वाला हिस्सा होता है इसको हम रूट्स बोलते हैं, यानी कि जड़ें, जिससे प्लांट ज़मीन से जुड़ा हुआ होता है। रूट्स ये अक्सर ज़मीन के नीचे होती हैं। तो ये जो ऊपर वाला हिस्सा है ये वाला, इसको हम स्टेम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्टेम। ठीक है। अब ये जो तीसरा हिस्सा है टहनियाँ, इसको जिसको उर्दू में टहनियाँ बोलते हैं, इसको हम ब्रांच बोलते हैं इंग्लिश में। ठीक है। अब ये जो पत्ते हैं प्लांट के, इसको हम लीफ बोलते हैं। अब ये जो ऊपर वाला हिस्सा है, यहाँ पे देखो आप, ये फूल है, तो फूल को हम क्या बोलते हैं? फ्लावर। और भी एक इसमें पार्ट होता है फ्रूट, फ्रूट बोलते हैं मेवे को। ठीक है। तो अब अगर हम इसमें देखेंगे पार्ट्स ऑफ द प्लांट क्या क्या है, roots, R O O T S, roots, S T E M, stem, B R A N C H, branch, L E A F, leaf, F L O W E R, flower, F R U I T, fruit. आज हमने छह पार्ट्स पढ़े, कौन कौन सा? Root, stem, branch, leaf, flower and fruit. ठीक है प्यारे बच्चों, अब आप क्या करोगे, ये जो मैंने पार्ट्स ऑफ द प्लांट यहाँ पे लिखे हैं, ये अपनी नोटबुक पे लिखोगे और इसको याद करोगे। Thank you so much.